जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने परिवार में। कैसे हैं आप लोग बताइए। Digital Sum को हम कहाँ कहाँ पे और किन किन मैथमेटिकल ऑपरेशन में हम इसे अप्लाई कर पाएंगे। तो सबसे पहले देखो यहाँ पर जो मैथमेटिकल ऑपरेशंस होते हैं हमारे, वो हमारे क्या होते हैं। देखिए तो हम बोलेंगे सर जितने भी हमारे मैथमेटिकल ऑपरेशंस होते हैं वो कुछ इस प्रकार होते हैं। किस प्रकार होते हैं सर? तो देखिए या तो हम सर यहाँ पर प्लस कर सकते हैं एडिशन में, ठीक है, दूसरा हमारा सर सब्ट्रैक्शन में, तीसरा हमारा मल्टीप्लिकेशन में और चौथा हमारा डिवीजन में। हम Digital Sum को जो है यहाँ पर यही चार चीजें होती हैं। बॉडमास में भी अगर आप देखोगे यहाँ पर तो यही हो सकता है। तो हम क्या बोलेंगे, तो हम बोलेंगे सर देखिए Digital Sum को जो हम अप्लाई करेंगे इन्हीं चार जगहों पर करेंगे। या तो हम एडिशन में करेंगे, सब माइनस में भी कर सकते हैं, मल्टीप्लाई में भी कर सकते हैं, डिवाइड में कर सकते हैं। तो पहले हम आपको एक एक पॉइंट ले लेकर हम समझाते हैं कि जैसे आप एडिशन में अप्लाई करोगे तो किस प्रकार कर पाओगे, सब्ट्रैक्शन में करोगे तो किस प्रकार कर पाओगे, मल्टीप्लिकेशन में करोगे तो किस प्रकार। एकदम टाइप वाइज आपके फॉर्मूला बुक में दिया गया है। जिन्होंने फॉर्मूला बुक नहीं मंगाया मंगा लीजिए, आपका लगभग आउट स्टॉक हो ही चुका है क्वांटिटी, ठीक है। फिर दूसरा रीप्रिंट आएगा तो उसमें चीज़ें आपके लिए महंगी हो जाएंगी, ठीक है। अभी अमेजन का सेल भी चल रहा है तो आपको एक सौ अस्सी रुपये में तीन सौ पन्ने की किताब कलरफुल आपको मिलेगी। और जिन लोगों का प्राइम मेंबरशिप नहीं है तो उनके लिए चालीस रुपये का डिलीवरी लगेगा। जिनके पास प्राइम है तो उनको एक सौ अस्सी में ही किताब मिल जाएगी। साथ में जो फर्स्ट टाइम यूजर हैं, पहली बार किसी नए आईडी से अमेजन से मंगाएंगे, उनको भी किताब एक सौ अस्सी रुपये में मिलेगी, उनके लिए कोई डिलीवरी चार्ज नहीं लगेगा। तो मंगा जरूर लेना दोस्त यहाँ पे, ठीक है। <clears throat> तो सबसे पहले बात करते हैं एडिशन को लेकर कि जैसे मानो एडिशन में हम कैसे अप्लाई करेंगे। तो एडिशन की अगर हम बात करें तो एग्जाम्पल के तौर पे जैसे मानो तेरह को पच्चीस, तेरह को बारह से गुना जोड़ने में मेरे भाई कितना आता है, पच्चीस आता है, आता है ना। मैंने कहा Digital Sum को अप्लाई करने का मतलब क्या होता है कि लेफ्ट साइड का Digital Sum को राइट साइड के Digital Sum के बराबर चेक करके देखो क्या ये दोनों बराबर आ रहे हैं। तो बोलोगे सर देखते हैं, ये तुम्हारा क्या हो जाएगा, तो ये तुम्हारा एल एच एस हो जाएगा, लेफ्ट हैंड साइड हो जाएगा, इक्वल के जो लेफ्ट में है लेफ्ट हैंड साइड और जो राइट में है राइट हैंड साइड, ठीक है। तो यहाँ पर अगर हम इनका Digital Sum देखते हैं तो तीन प्लस एक हमारा कितना हो जाएगा चार, दो प्लस एक कितना हो जाएगा तीन, और यदि चार में तीन को जोड़ेंगे तो हमारा हो जाएगा सात यहाँ पे। उसी तरीके से अगर हम राइट में जोड़कर देखते हैं तो टू प्लस फाइव हमारा कितना हो जाएगा, सात हो जाएगा। तो बोलोगे जी हाँ सर बिल्कुल सही है, कोई दिक्कत की बात नहीं है, लेफ्ट साइड वाले का Digital Sum राइट वाले के Digital Sum के साथ मैच कर रहा है, मतलब कहीं कोई परेशानी नहीं है सर, ठीक है। तो इसको हम सवालों में कैसे अप्लाई करेंगे, तो जैसे आपके सामने मैंने बोर्ड पर एक क्वेश्चन दिया है, क्वेश्चन नंबर वन हमारा, ये चार संख्या मेरे भाई पांच संख्या दी गई है जोड़ने को लेकर, और इनको जोड़कर बताना है कि यहाँ पर कौन सा ऑप्शन जो है वो हमारा सही है, ठीक है। अब कोई बच्चा सोचेगा कि हम इसको यूनिट डिजिट के कंसेप्ट से बना लें, तो आप इसका यूनिट डिजिट, इसका यूनिट डिजिट, इसका यूनिट डिजिट, इसका यूनिट डिजिट, इसका यूनिट डिजिट जोड़ोगे तो सात आएगा, और सही से देखो तो चारों ऑप्शन में मेरे भाई यूनिट डिजिट जो है वो सात है। इनफैक्ट जो चारों ऑप्शंस का टेंस डिजिट है वो भी हमारा सेम है। अब भाई कैसे बनाओगे, तो बोलोगे सर देखिए यही तो फायदा है Digital Sum सीखने का, हमारे पेपर में ऐसा कैलकुलेशन आता है और ये फिक्स नहीं होता कि यहाँ पर एसएससी में आएगा बैंकिंग में नहीं। भारत का कोई भी वन डे कॉम्पिटिटिव एग्जाम क्यों नहीं है भाई, कोई भी one day competitive exam, NDA हो गया आपका, एसएससी हो गया, बैंकिंग हो गया, रेलवे हो गया, नॉर्मल कैलकुलेशन हर जगह पूछे जाते हैं। उन्हीं को छांटने का काम हमारा Digital Sum करता है। कैसे करता है जरा वो देखो। तो बोलोगे सर एक बार इसका Digital Sum निकालते हैं। Digital Sum निकालते वक्त नौ को कंसिडर मत करिएगा, उसको लो या मत लो कोई फायदा नहीं है। आठ जमा चार, आठ जमा चार कितना हो गया सर, तो बारह हो गया, ठीक है। यहाँ पर पाँच और चार नौ बन रहा है, मत लीजिए। छः प्लस दो हमारा कितना हो जाएगा, आठ हो जाएगा। नौ मत लीजिए, दो प्लस छः हमारा कितना हो जाएगा, आठ हो जाएगा। पाँच और चार नौ मत लीजिए, कितना हो जाएगा, तो दो हो जाएगा। उसके बाद तीन चार और दो हमारा कितना हो जाएगा, छः हो जाएगा। आप अगर ये दो प्लस एक को मेरे भाई तीन भी लिख दोगे ना तो कोई गुनाह नहीं किया है आपने, आप इसको तीन लिख सकते हो। अब जरा सभी संख्याओं को एक बार जोड़ो। तीन और आठ हमारा ग्यारह हो गया, ग्यारह आठ हमारा उन्नीस हो गया, उन्नीस और दो हमारा इक्कीस हो गया, इक्कीस और छः हमारा सत्ताईस हो गया। और जब हम इन सबको जोड़ेंगे तो सेवन प्लस टू नाइन हम यहाँ कह सकते हैं। आप नाइन लिख सकते हो या जीरो लिख सकते हो, कहीं कोई परेशानी की बात नहीं है। अब एक बार मेरे भाई हम यहाँ पर सारे के सारे ऑप्शंस का Digital Sum निकालते हैं। तो हम बोलेंगे सात एक आठ और एक नौ खत्म, कितना आ गया, छः आ गया। सात और दो नौ खत्म, छः प्लस एक हमारा सात आ गया, ठीक है। छः और तीन नौ खत्म, सात और एक कितना आ गया, आठ आ गया, ठीक है मेरे भाई। छः और चार दस, दस और एक ग्यारह, ग्यारह सात अट्ठारह, अट्ठारह को आपस में जोड़ेंगे तो कितना आएगा, नाइन आएगा। आप इस नौ को जीरो भी कह सकते हो, इस नौ को भी जीरो कह सकते हो, और जीरो बराबर जीरो जो है आप अपना ऑप्शन नंबर जो डी है उसे टिक कर सकते हो और ये आपका आंसर आ जाएगा। यानी भाई हमने कैलकुलेशन किया, क्या हमने जोड़ा उंगलियों पर बैठकर कि ये कितना था, क्या हम साइड में ले जाकर यहाँ पर जोड़े कि ये कितना था? बिल्कुल भी नहीं जोड़ा हमने मेरे भाई। तो जब हमने जोड़ा ही नहीं तो बिना जोड़े हमारा आंसर कैसे आ गया, तो Digital Sum के माध्यम से आ गया। चलो आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पर <clears throat> नेक्स्ट बात आता है कि क्या हम सब्ट्रैक्शन में Digital Sum लगा सकते हैं। प्लस में तो हमने देखा कि बड़ी बड़ी संख्याओं को जोड़ने में हमारा Digital Sum कितना आ रहा है, क्या हम माइनस में से अप्लाई कर सकते हैं? हाँ भाई बिल्कुल अप्लाई कर सकते हो आप इसे माइनस में। आप छोटी सी बात को देखो यहाँ पे, जैसे मानो एक एग्जाम्पल के तौर पे आपको 88 में से माइनस करना है कितने को, 13 को, तो आपका कितना आना चाहिए, 75। क्या एक बार हम यहाँ वेरीफाई करके देखें Digital Sum लग रहा है कि नहीं, तो चलो वेरीफाई करते हैं। इधर वाले पार्ट को हम लोग बोलते हैं लेफ्ट हैंड साइड बोलते हैं और राइट वाले पार्ट को हमने आरएचएस कहते हैं। यहाँ पे हमारा अगर Digital Sum अप्लाई हो रहा है तो लेफ्ट का Digital Sum राइट के Digital Sum के बराबर आना चाहिए। तो आइए एक बार अप्लाई करके देखते हैं कि क्या ये बराबर आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तो बोलेंगे आठ और आठ सर हमारा होता है सोलह, और सोलह को भी आपस में जोड़ेंगे तो कितना आएगा सर, सात हो जाएगा। उसी तरीके से तीन जमा एक हमारा हो जाएगा चार सर, सात में से चार चला जाएगा तो तीन हमारा आ जाएगा। और यहाँ देखते हैं तो सात जमा पाँच हमारा बारह हो गया और बारह को आपस में जोड़े तीन आ गया। हाँ सर बिल्कुल सही बात है, कोई दिक्कत नहीं है। हमारा सब्ट्रैक्शन में भी Digital Sum लेफ्ट वाला राइट वाले के बराबर हो रहा है। लेफ्ट का जो अंकों का योग है सर वो राइट के अंकों के योग के बराबर है, कहीं कोई परेशानी हमारी नहीं है। तो जरा एक सवाल हमने छोटू मोटू सवाल पहले आपको दिया है। ये छोटू मोटू सवाल में मुझे आप सभी से आंसर चाहिए कि कौन सा वाला ऑप्शन का जो उत्तर है वो बिल्कुल सही है। ठीक है, यहाँ पर इस संख्या में से इसको माइनस करना है और बताना है कौन सा ऑप्शन सही है, जल्दी से। ठीक है, बताइए, आ जाइए। तो बोलेंगे सर देखिए इतना आसान पॉइंट है सर, यहाँ देखिए जोड़ते वक्त घटाते वक्त कभी भी नौ को कंसिडर नहीं करना होता, नहीं लेंगे। उसके बाद आठ और पाँच, ठीक है, आठ और पाँच सर हमारा कितना हो गया तेरह, तेरह छः कितना हो गया सर उन्नीस हो गया। ठीक है, और उसके बाद पाँच और चार खत्म करिए सर, छः और दो हमारा कितना हो गया आठ हो गया। उन्नीस में से अगर हम आठ घटाते हैं तो कितना हो जाएगा सर ग्यारह हो जाएगा, और ग्यारह का Digital Sum कितना होता है सर दो होता है। ये हमारा Digital Sum है। एक बार ऑप्शन में देखिए किस ऑप्शन का Digital Sum दो है, तो बोलेंगे सर देखो छः और एक सात, सात पाँच बारह, ठीक है, और बारह को आपस में जोड़ेंगे तो आएगा तीन सर, छः और पाँच ग्यारह, ग्यारह को आपस में जोड़ेंगे आएगा सर दो, छः और चार दस, दस को आपस में जोड़ेंगे आएगा एक, छः और तीन नौ हो जाएगा सर, नौ से तो कोई मतलब ही नहीं है। हमारा Digital Sum कितना आया है दो आया है, और यहाँ पर कौन सा वाला ऑप्शन है जिसका Digital Sum दो है, तो ऑप्शन नंबर जो बी है सर वो हमारा करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन में कई ऐसे बच्चे होंगे जिन्होंने यहाँ पर क्या किया होगा, जिन्होंने यहाँ पर मेरे भाई उन्नीस आते ही, मुझे पता है, ठीक है, उन्नीस आते ही यहाँ पर क्या किया होगा, उन्नीस आते ही इस नौ को गायब कर दिया होगा उन्होंने। ये मुझे पता है उन्नीस आते ही नौ को गायब कर दिया होगा, क्योंकि उनका कहना होता है कि सर उन्नीस में आप नौ को जीरो मान लीजिए, आप ही ने तो कहा जोड़ते वक्त घटाते वक्त नौ को शून्य मान लिया जाता है, तो यहाँ सर आप जीरो मान लीजिए। तो ये तो सर हमारा उन्नीस जो था सर, जो हमारा उन्नीस था वो वन में कन्वर्ट हो गया। अब वन में से माइनस एट करेंगे तो कितना आएगा, माइनस सात आएगा। कितना आएगा मेरे भाई, यहाँ पर माइनस सात आएगा। तो कभी भविष्य में Digital Sum निकालते वक्त अगर आपका माइनस में आ जाए तो आंसर निकालने के लिए एक छोटी सी काम करेंगे, और आंसर निकालने के लिए क्या करेंगे मेरे भाई, तो आंसर निकालने के लिए आपका Digital Sum जो भी आया है उसमें आप नौ जोड़ दीजिएगा तो आपका आंसर दो आ जाएगा, और दो आ जाएगा तब आप अपने ऑप्शंस में मैच कर लीजिएगा कि कौन सा वाला ऑप्शन आपको दो दे रहा है। ठीक है, कभी भी अगर निकालते वक्त आपका माइनस में आ जाए तो उस माइनस वाली संख्या में नौ जोड़ देना मेरे भाई, प्लस में Digital Sum आ जाएगा, और उसके बाद अपने ऑप्शंस को मैच कर लेना। ठीक है, आ जाओ, चलो एक एक डाउट आपका क्लियर करेंगे, कोई भी डाउट नहीं रहने देंगे, इस बात पे मेरे पे भरोसा रखो आप। अगर सेशन खत्म होने के वक्त तक आपके मन में कोई डाउट रहा तो मेरे से कह देना। आ जाओ, अब ये देखो दशमलव में मेरे भाई माइनस है, अब दशमलव में माइनस है तो यहाँ पर जो है इसको कैसे सॉल्व करोगे, तो आप यहाँ बोलोगे सर Digital Sum अप्लाई करना है, कैसे करना है सर, नौ को खत्म करिए, आठ और एक हमारा नौ खत्म करिए, ठीक है, छः पाँच ग्यारह, ग्यारह तो तेरह यहाँ पर, तो ये हमारा हो जाएगा तेरह। उसके बाद पाँच और चार हमारा नौ खत्म करिए सर, <clears throat> ठीक है। उसके बाद यहाँ छः और छः बारह, बारह पाँच सत्रह, सत्रह दो उन्नीस, तो ये कितना हो जाएगा, उन्नीस हो जाएगा। अब सबसे बड़ी बात यहाँ तीन प्लस एक हमारा कितना हो जाएगा, चार, और नौ को आते ही नौ को हम काट देते हैं तो ये वन हो जाएगा। फोर माइनस वन कितना हो जाएगा, थ्री हो जाएगा। Digital Sum हमारा कितना आ गया, तीन आ गया सर। Digital Sum कितना आ गया, तीन। अब देखते हैं इनमें से कौन सा ऑप्शन ऐसा है सर जिसका अंकों का योग तीन है, जिसका अंकों का योग तीन है। तो नौ खत्म, नौ खत्म, पाँच और चार नौ खत्म, सात प्लस पाँच मेरे भाई बारह, और बारह को जोड़ेंगे तो कितना आएगा, तीन आएगा सर। ये हमारा तीन दे रहा है। बोलोगे सर बाकियों की क्या कहानी है, तो बाकियों की कोई कहानी ही नहीं है मेरे भाई। इससे सारे डिजिट ये मैच कर रहे हैं, बस यहाँ चार है और उससे एक कम है एक। देखो पाँच के जगह पाँच, पाँच के जगह पाँच, नौ के जगह नौ, नौ के जगह नौ, इससे एक कम है तो इससे भी एक कम होगा, यानी कितना होगा, दो होगा। इससे ये एक कम है तो इससे एक कम ये हमारा एक होगा, इससे एक ये कम है तो इससे एक कम मेरे भाई जीरो होगा। हमारे जो सवाल है उसका Digital Sum तीन आया है और हमारा ऑप्शन नंबर ए है उसका Digital Sum तीन आया है, यानी हमारा ऑप्शन नंबर ए जो है वो हमारा करेक्ट आंसर है। मल्टीप्लाई में ज़रा हम देखें यहाँ पर, ठीक है, तो थर्ड केस हमारा क्या बनता है, थर्ड केस हमारा बनता है मल्टीप्लिकेशन। पूरा मेरे भाई डिटेल में मैं सारी बातें आप लोगों को ये फॉर्मूला बुक है बता रखी है, पीडीएफ जब देंगे तो पढ़ लीजिएगा यहाँ पे। तो क्या दिया गया जरा मल्टीप्लिकेशन वाले केस में आप लोग थोड़ा पढ़िए यहाँ पे, अगर पढ़ पा रहे हो तो। बोला गया पहले हम पहली संख्या के अंकों के योग की गणना करेंगे, हम दूसरी संख्या के अंकों के योग की गणना करेंगे, इस प्रकार प्राप्त दो अंकों के योग को गुणा करेंगे। यदि प्राप्त अंकों का योग गुणनफल के अंकों के योग के बराबर होता है तो हमारे उत्तर को सही माना जा सकता है। कहने का मतलब यहाँ पर क्या है कि जैसे पूरी दुनिया को पता है कि पंद्रह को तेरह से गुना करने पे एक सौ पंचानवे आता है, आता है भाई यहाँ पे। अब ये एक सौ पंचानवे आता है तो क्या करोगे, तो पहले यहाँ पर इसका अंकों का योग पता करोगे, तो फाइव प्लस वन कितना हो जाएगा, सिक्स हो जाएगा, इंटू थ्री प्लस वन मेरे भाई कितना हो जाएगा, फोर हो जाएगा। छः को चार से गुना करने पे कितना आता है मेरे भाई, तो छः को चार से गुना करने पे चौबीस आता है, और चौबीस को जोड़ोगे तो कितना हो जाएगा, छः हो जाएगा। और ज़रा मेरे भाई इसको जोड़ के देखना, नौ को मतलब फाइव प्लस वन कितना हो जाएगा, छः हो जाएगा। तो वही कहा गया है मेरे भाई कि पहले हम पहली संख्या के अंकों का योग निकालेंगे, फिर हम दूसरी संख्या के अंकों का योग निकालेंगे, और गुना करने के बाद जो आएगा उसके अंकों का योग निकालेंगे, और फिर देखेंगे कि क्या हमारा लेफ्ट साइड का Digital Sum हमारे राइट साइड का Digital Sum के बराबर है। मतलब एक एक शब्द को पिरोया गया है पूरा का पूरा आपको समझाने के लिए कि आप किस तरीके से उसमें अप्लाई कर सकते हैं, और सारी बातें जो हैं यहाँ पर बयान की गई है। <clears throat> ठीक है, जैसे एग्जाम्पल के तौर पे मान लीजिए यहाँ पर कि हमको मल्टीप्लाई करना है। मैं आपको एक छोटा सा सवाल मेरे भाई यहाँ पे दे रहा हूँ, ये सारे फॉर्मूला बुक में दिए गए हैं। जैसे मैं आपको एक छोटा सा क्वेश्चन यहाँ पे देता हूँ, सिर्फ एक छोटू सा सवाल यहाँ पे, और मैंने कहा यार अप्लाई करके बताओ सात सौ छियासी इंटू एक सौ आठ into nine eight six seven multiply करके बताना ज़रा यहाँ पे कौन सा ऑप्शन आएगा। बोलोगे सर यूनिट डिजिट से देख लेंगे। भाई यूनिट डिजिट क्या टेंथ डिजिट पर भी नहीं देख पाओगे, क्योंकि चारों ऑप्शन के यूनिट डिजिट सेम है, चारों ऑप्शन के टेंथ डिजिट सेम है। अब ऐसे में एक बच्चा जो मेरे भाई सरकारी नौकरी लेना चाहता है, ठीक है, और बाकी पूरी भीड़ से थोड़ा सा अलग अप्रोच रखना चाहता है, वो कैसे करे? वो लगाएगा Digital Sum. यहाँ पे क्या लगाएगा मेरे भाई? Digital Sum यानी अंकों का योग। बोलेगा इस सवाल में मूर्ख लोग कैलकुलेशन करते हैं, हम नहीं करेंगे। हम इसको किस तरीके से करेंगे? Digital Sum का प्रयोग करके। हमने सीखा आदित्य सर से कि Digital Sum कैसे लगाया जाता है। तो यहाँ पर हम बोलेंगे सर देखिए सात हो गया सर, <clears throat> सात हो गया, सात और छः तेरह, तेरह और आठ हमारा हो गया सर इक्कीस। हर एक संख्या का Digital Sum निकालो, इसका अलग निकालो, फिर इंटू का साइन है, इंटू रखो। आठ प्लस एक तुम्हारा नौ हो गया, नौ ले सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। बाकी मेरे भाई इस सवाल को तो और सेकंड में कर लो। पूछो कैसे? बोलोगे अरे सर काहे उतना मेहनत कर रहे हो। देखो यहाँ पे इसका Digital Sum कितना है सर, नाइन है, और आप ही ने तो पढ़ाया था कि नौ को दुनिया की किसी भी संख्या से गुना कर लीजिए, नौ को दुनिया के किसी भी संख्या से गुना कर लीजिए, मिलना कितना है सर, नाइन ही मिलना है। नौ को दुनिया के किसी भी संख्या से गुना कर लीजिए, मिलेगा कितना, नाइन मिलेगा। तो यहाँ पर हम देखते हैं कौन सा ऑप्शन का Digital Sum नाइन आ रहा है। तो नौ को खत्म, नौ को खत्म, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर छः के साथ हमारा तीन मेरे भाई खत्म हो गया, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर और कहीं ऑप्शन बचेगा <clears throat> तो बचेगा आठ और आठ सोलह, सोलह और पाँच इक्कीस, इक्कीस और सात हमारा कितना अट्ठाईस, अट्ठाईस और आठ हमारा छत्तीस। और यदि हम छत्तीस को जोड़ेंगे आपस में तो कितना आएगा, नाइन आएगा। कितना आएगा मेरे भाई, तो नाइन आएगा। हमारे सवाल का Digital Sum नाइन है, हमारा ऑप्शन नंबर है नाइन है, यानी यही हमारा क्या है, तो करेक्ट आंसर है। आप बोलोगे इसे कैसे सर, बाकी ऑप्शन भी आप चेक करो, चेक कर लो भाई मेरे। यहाँ पर इसके सारे डिजिट इसके सारे डिजिट से सेम है, बस यहाँ तीन से एक ज़्यादा है तो नौ से एक ज़्यादा ये दस होगा, इससे एक ज़्यादा है तो ये ग्यारह होगा, इससे एक ज़्यादा है तो बारह होगा। नौ का मेरे भाई नौ लो लोगे, वन प्लस जीरो वन हो जाएगा, वन प्लस वन टू हो जाएगा, वन प्लस टू थ्री हो जाएगा। हमारा कितना आया है तो नाइन, और है कौन सा ऑप्शन, पहला ऑप्शन नाइन। तो याद रखना दोस्तों, कई सारे सवाल आप लोग अरिथमेटिक में सॉल्व करते हैं, सिंप्लीफिकेशन में सॉल्व करते हैं, इसी प्रकार मेरे भाई <coughs> मेंसुरेशन में भी सॉल्व करते हैं। तो जहां पर भी किसी भी संख्या में आपको नौ या नौ का मल्टीपल दिख जाए, उस केस में इस बात को याद रखना कि वही ऑप्शन आंसर होगा जिसका Digital Sum नाइन होगा। जैसे मेंसुरेशन में हम क्या करते हैं, उस ऑप्शन को सही मानते हैं जो ग्यारह का मल्टीपल है। उसी तरीके से कोई भी कैलकुलेशन करोगे जहां पर भी नौ या नौ का मल्टीपल दिख जाए तो वहां पर वही ऑप्शन आंसर होता है जिसका Digital Sum नाइन है। जैसे मानो कल के दिन मुझे भविष्य में गुना करना पड़ना पड़े, मैं यहाँ पर गुना करूंगा 213 को, और मैं किससे गुना करूंगा, तो मेरे भाई 4563 से, और इंटू मेरे भाई मानो सिर्फ इतना ही से गुना करूंगा। और मेरे भाई चार ऑप्शंस हैं, पहले ऑप्शन का Digital Sum 8 है, दूसरे का 9 है, तीसरे का 7 है, ये 6 है। आंसर कितना होगा? तो बोलोगे सर देखिए यहाँ पर इस वाली संख्या का Digital Sum कितना है, 9 है, 6 और 3 9, 5 और 4 9 सर, या तो 0 कह लो या फिर क्या कह लो 9, और 9 को किसी भी संख्या से मल्टीप्लाई करने पे कितना आता है, तो 9 ही आता है, यानी वही ऑप्शन आंसर होगा जिसका Digital Sum 9 होगा सर। भाई तीन जगह पर सीख लिया Digital Sum, प्लस में, माइनस में और मल्टीप्लाई में। अब आप सीखोगे कहाँ पे, डिवाइड में। ये मेरे भाई बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। और डिवाइड वाले केस में प्रॉपर तरीके से हमने फॉर्मूला बुक में सारी बातें बता रखी हैं कि जब मेरे भाई डिवीजन का केस आता है तो डिवीजन के केस में हम यहाँ पर क्या करते हैं। बहुत ही प्यार तरीके से पढ़िए ज़रा फॉर्मूला बुक में क्या लिखा हुआ है, पीडीएफ हम आपको दे देंगे क्लास के बाद, आप लोग पढ़ लीजिएगा, ठीक है। तो क्वेश्चन में बोला गया है in division the numerator does not impact, ठीक है, <clears throat> डजंट बट इम्पैक्ट। कहने का मतलब यहाँ पर it's up to denominator used in the expression. आसान भाषा में थोड़ा समझाएं तो अंक योग विभाजन प्रक्रिया में हर अंकों के योग को निम्न रूप से, ठीक है, कोई भी हो सकता है। जैसे कहने का मतलब कभी भी कोई भी संख्या है तो उस संख्या के नीचे 1 भी आ सकता है, उस संख्या के नीचे 2 भी आ सकता है, उसके नीचे 3 भी आ सकता है। जैसे 4562, उसको मेरे भाई 5 से भाग करके बोल दे और 4 ऑप्शन दे दे, बोले बताओ कौन सा ऑप्शन सही है, तो कैसे पता करोगे? तो यानी किसी भी संख्या को इनमें से किसी से भी संख्या से भाग किया जा सकता है। तो हम Digital Sum कैसे निकालेंगे? तो पहली बात मेरे भाई यहाँ पर ध्यान रखना, अगर आपका यहाँ पर 3 आ जाए या आपका 6 आ जाए या आपका 9 आ जाए, जो कि किसके मल्टीपल होते हैं, 3 के मल्टीपल होते हैं। ये भी 3 का मल्टीपल है, ये भी 3 का मल्टीपल है, ये भी 3 का मल्टीपल है। तो जहां पर दोस्त हमारा 3 का मल्टीपल आ जाता है तो पहले हम नीचे वाले से ऊपर वाले को काटते हैं, पहले हम नीचे वाले से ऊपर वाले को काटते हैं, ठीक है। अगर कट जाए तो बहुत बढ़िया बात है, Digital Sum लगा लेना, और अगर नहीं कटे तो बेसिक कैलकुलेशन से ही तुम्हें जाना पड़ेगा, इस बात को ध्यान रखो, बेसिक कैलकुलेशन से ही जाना पड़ेगा, नहीं तो मेरे भाई और कोई ऑप्शन नहीं है। और जहां पर मेरे भाई नहीं कटेगा तो उसका उपाय क्या है, उसका भी उपाय है, उसका भी सॉल्यूशन है, और उसके बारे में यहाँ पर पूरी जो कहानी है वो लिखी गई है। जैसे मान लीजिए यहाँ पर कि इसको मेरे भाई इससे डिवाइड करने पे 7 आता है, तो कैसे वेरीफाई करोगे 7 आएगा? तो वो मेरे भाई यहाँ पर जो है <clears throat> सारी बातें पूरी पूरी दी गई है। मैं थोड़ा अपने भाषा में आपको यहाँ समझाता हूँ कैसे कैसे आपको अप्लाई करना है और कैसे कैसे दोस्त यहाँ पर क्या करना है, समझिए सारी बातें। तो आप यहाँ बोलेंगे सर देखो कोई भी संख्या है दुनिया की, जैसे मानो कोई भी संख्या है सर, अगर उसके नीचे 1 आ गया तो क्या करेंगे सर यहाँ पे, ठीक है। एक तो ये कहानी बन गई, या किसी संख्या के नीचे सर हमारा 2 आ गया तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, किसी संख्या के सर नीचे हमारा 3 आ गया तो हम क्या करेंगे, किसी संख्या के नीचे सर हमारा चार आ गया तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, किसी के नीचे अगर पाँच आ गया सर, कोई भी संख्या है पाँच आ गया तो क्या करेंगे, छः आ गया सर तो हमारा क्या करेंगे, उसके बाद यहाँ पर नीचे सात आ गया तो हम क्या करेंगे, नीचे हमारा आठ आ गया तो हम क्या करेंगे, उसके नीचे सर हमारा नौ आ गया तो हम क्या करेंगे। देखो कभी भी इस बात को ध्यान रखना कि डिनोमिनेटर में कुछ भी आ रहा है, कोशिश हमारी क्या होती है एक बनाने की। अगर मान लीजिए कोई बट्टा है उसमें एक अंश भी है और एक हर भी है, तो हम उस हर को एक बनाने की कोशिश करते हैं कि यार तुम किसी भी तरीके से एक बन जाओ। क्या बनाना है, एक बनाना है। अब एक बनाना है यहाँ पर, तो आप लोग मुझे खुद बताओ, ये तो ऑलरेडी वन है, तो ऑलरेडी वन है तो इसमें कोई चेंज करने की आवश्यकता है नहीं, यानी ये अपने आप में सही है। अब दो है, दो है तो मेरे भाई क्या करोगे, वन बनाओगे, बट वन कैसे बनाओगे, तो याद करो दो से पाँच को गुना करने पर दस आता है और दस का Digital Sum वन होता है। यानी कभी भी किसी भी संख्या को अगर हम दो से भाग करेंगे तो मेरे भाई यहाँ पर क्या होगा, तो बोलेंगे सर अगर दो से भाग ही करना है तो नीचे भी पाँच से गुना कर दीजिए और ऊपर भी पाँच से गुना कर दीजिए। ऊपर में गुना करने पर क्या आएगा पता नहीं है, लेकिन नीचे हमारा कितना बन जाएगा तो वन जरूर बन जाएगा सर, हमारा मिशन कामयाब हो जाएगा। यानी कभी भी नीचे में अगर दो आता है तो ऊपर वाले को पाँच से गुना करके Digital Sum निकाल लेना। कभी भी नीचे अगर दो आता है तो ऊपर वाले को पाँच से गुना करके Digital Sum निकाल लेना। बहुत महत्वपूर्ण बात बता रहा हूँ, बहुत ही ध्यान तरीके से सुनिएगा मेरी बातों को, रिक्वेस्ट है हमारी, ठीक है, कि कभी भी अगर नीचे हमारा दो आता है तो ऊपर वाले में पाँच से गुना कर लीजिएगा। उसी प्रकार कभी अगर नीचे पाँच आता है तो मेरे भाई पाँच आता है तो यहाँ पर पाँच को दस कैसे बना सकते हो, तो पाँच को दो से गुना करके, तो यहाँ पर दो से गुना कर लेना तो कितना बन जाएगा, तो नीचे वन बन जाएगा। यानी आसान भाषा में बात करें तो दो आएगा तो किससे गुना करना है, पाँच से, और पाँच आएगा तो किससे गुना करना है, तो मेरे भाई दो से। दो आएगा तो पाँच से गुना, पाँच आएगा तो दो से गुना। ये इनकी पेयरिंग हो जाती है, इनकी चालबाजी हो जाती है। उसी तरीके से अगर चार आता है तो चार आता है तो चार को किससे गुना करते हैं, चार आता है तो मेरे भाई सात से गुना करते हैं। सात से क्यों गुना करते हैं, ताकि नीचे कितना बन जाए, सात चौके अट्ठाईस, और अट्ठाईस का Digital Sum कितना होता है तो आठ और दो दस, दस का मतलब कितना हो गया तो मेरे भाई यहाँ पर वन हो गया, ठीक है। तो चार आएगा तो किससे गुना, सात से। तो अब जरा आप लोग उल्टा मुझे बताना, चार आएगा तो सात से गुना करोगे तो सात आएगा तो किससे गुना करोगे, चार से। सात आएगा तो किससे गुना करोगे, चार से। यानी मेरे भाई यहाँ पर अगर सात आ गया तो किससे गुना करोगे, तो सात आएगा तो मेरे भाई चार से हम गुना करेंगे यहाँ पे, तो नीचे कितना आएगा वन। तो जैसे दो और पाँच का आपस में जुगलबंदी था तो वैसे मेरे भाई चार का किसके साथ होगा, सात का होगा। कि चार इंटू सात और सात इंटू चार मेरे भाई Digital Sum कितना देगा, तो वन देगा यहाँ पे, ठीक है। अब अगला पॉइंट यहाँ पर आते हैं। <clears throat> और वो हमारा किसके बारे में आते हैं, आठ के बारे में। मेरे भाई आठ में यहाँ पर कहानी क्या होती है, तो देखो आठ बोलता है हमको किसी का नीड नहीं है। दो ने दोस्ती कर ली पाँच से, हम धोखा खा गए। चार ने दोस्ती कर ली सात से, हम धोखा खा गए। मेरा तो दुनिया में है ही नहीं कोई। तो इसको कहा टेंशन क्यों लेता है, तू अपने आप में पर्याप्त है मेरे भाई, तेरे साथ कोई नहीं आ रहा है तो तू अपने आप को मल्टीप्लाई कर ले, आठ को आठ से मल्टीप्लाई करके देख ले भाई। तो ऊपर क्या आएगा पता नहीं, बट आठ इंटू आठ कितना हो जाएगा चौंसठ, और चौंसठ को जोड़ेंगे तो नीचे कितना आएगा, तो वन आएगा यहाँ पे, ठीक है। चौंसठ को जोड़ेंगे दस होता है, दस का मतलब Digital Sum वन होता है। यानी मेरे भाई आठ किसके साथ जुगलबंदी करेगा, तो आठ अपना खुद के साथ जो है वो जुगलबंदी करेगा, आठ के साथ ही करेगा यहाँ पे, ठीक है। दो पाँच पाँच दो चार सात सात चार आठ आठ याद रखना है। अब बोलोगे इनका क्या करे सर, इनका कुछ नहीं करना। जब भी ऐसी कोई संख्या आती है तो यहाँ पर जैसे मानो तीन है तो ऊपर काटने की कोशिश करो, नीचे मेरे भाई यहाँ पर वन, क्योंकि आप है ना तीन को कभी किसी से गुना करके वन बना ही नहीं सकते हैं। तो कोशिश करिए कि नीचे तीन से आप काट लें, नीचे भी और ऊपर भी, ताकि नीचे कितना बन जाए वन। आप कोशिश करिए छः पूरा का पूरा ऊपर में काट दे, और कम से कम छः ना काट पाए तो तीन तो इसको काट पाए कम से कम दो बार में, ताकि नीचे दो रहे तो बाद में पाँच से मल्टीप्लाई करके वन बना ले और तीन ऊपर भी काट ले मेरे भाई। उसी तरीके से यहाँ पर अगर नीचे नौ है तो नौ पूरा का पूरा ऊपर में काट देता है कि कितना बन जाए वन। यानी दो तरीके से वन बनाया जा सकता है, या तो मल्टीप्लाई करके या डिवाइड करके। तो मेरे भाई सभी जगह मल्टीप्लाई किया जाता है, तीन छः और नौ के केस में डिवाइड किया जाता है। तो इसी के ऊपर मैं क्वेश्चन हम आपको देते हैं, जल्दी से मेरे भाई ये क्वेश्चन बताइए आप लोगों के सामने फटाफट, ठीक है, आंसर दीजिए आप लोग। और मैं यहाँ पर बिल्कुल भी नहीं बोलूंगा इस बात को लेकर, <clears throat> ठीक है, कि पूरा आपको क्वेश्चन सॉल्व करना है, बिल्कुल भी नहीं। आप बोलेंगे सर देखो यहाँ पर पता है क्या है, दो आया है, दो आया है तो देखो ऐसा नहीं बोलेंगे तुम इसको इससे काटो, बिल्कुल भी नहीं काटो मेरे भाई, कोई जरूरत नहीं है काटने की, सिंपल एज इट इज रखो यहाँ पे, बिना काटे इस बार सॉल्व करेंगे। छः दो आठ, आठ चार बारह, बारह और दो चौदह यहाँ पर ऊपर में आ गया, चौदह को जोड़ेंगे तो मेरे भाई पाँच आ जाएगा, तो सीधा कितना लिखेंगे पाँच, और बट्टे में कितना है दो है। नीचे तीन आता है तो काटते हैं, तीन छः और नौ के केस में काटते हैं, बाकी केसेस में नहीं काटते हैं। तीन आएगा तो काट दो, चार बार में, चार बार में और जीरो, चार प्लस चार कितना हो जाएगा आठ हो जाएगा। पाँच जरूरत नहीं है काटने की, पाँच पाँच दस, पाँच पंद्रह, पंद्रह दो सत्रह, सत्रह को जोड़ोगे तो आठ आएगा, बट्टे में पाँच। अभी सिखाया था मेरे भाई किसी भी बच्चे को यहाँ पर कि जब नीचे हमारा कितना आता है, नीचे दो आता है तो किससे मल्टीप्लाई करते हैं पाँच से, तो यहाँ भी पाँच से करो और यहाँ भी पाँच से करो, और नीचे पाँच आता है तो मेरे भाई दो से करो और यहाँ भी दो से करो। यहाँ पे इसको मल्टीप्लाई करके भूल जाओ मेरे भाई, तो पाँच इंटू पाँच पच्चीस होता है, पच्चीस को जोड़ोगे तो आ जाएगा तुम्हारा सात, यहाँ पर हमारा आठ है, इसे भी मल्टीप्लाई करके भूल जाओ, आठ दूनी सोलह, सोलह को जोड़ोगे तो मेरे भाई सात आएगा, आठ सात पंद्रह, पंद्रह सात मेरे भाई यहाँ बाईस हो जाएगा, बाईस का Digital Sum कितना होता है चार होता है, बाईस का Digital Sum कितना होता है चार होता है, इसका Digital Sum कितना आएगा चार आएगा। अब जरा यहाँ देखते हैं कौन सा ऑप्शन का Digital Sum चार है, तो छह चार दस, दस तो मेरे भाई बारह यहाँ पे, ठीक है, सात और दो नौ खत्म, ऐसे ही यहाँ पर चार है, ठीक है, आठ दो दस चार चौदह, चौदह का मतलब यहाँ कितना हो गया, तो चौदह का मतलब मेरे भाई यहाँ पर हो जाएगा पाँच, नौ खत्म चार दो छः, तो चौदह का यहाँ कितना हो जाएगा, तो पाँच हो जाएगा। तो यहाँ पर अब बताना जरा मेरे भाई चार आया है, कौन सा ऑप्शन सही है, तो ऑप्शन नंबर जो बी है वो हमारा बिल्कुल सही उत्तर है। <clears throat> ऑप्शन नंबर जो बी है सर वो हमारा क्या है, तो बिल्कुल सही उत्तर है।